नमस्कार, जोहार सभी साथियों का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Ramgarh Educare में। jharkhand b.Ed entrance 2024 की Exam date को लेकर बहुत सारे कन्फ्यूज़न डाउट्स हैं। बहुत सारे साथी मैसेज कर रहे हैं कि 21 अप्रैल को एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा या फिर डेट एक्सटेंड होगा। तो इसका जो एग्जैक्ट डेट है फ़िलहाल कह पाना मुश्किल है, लेकिन जब पीछे के अभी एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, जैसे कि आपका पॉलिटेक्निक एंट्रेंस का एग्ज़ाम हुआ, उसको अगर देखते हुए सोचा जाए तो संभावना जो बन रही है कि एग्ज़ाम आपका 21 अप्रैल को ही होगा। तो आप लोग तैयारी में कंजूसी बिल्कुल भी नहीं करना है, सात से आठ घंटा रगड़ करके आप पढ़िए। जो टीचिंग एप्टीट्यूड है उसके कोर पॉइंट्स को आप पढ़िए। नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस मायने नहीं रखते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करें, उनके जो पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के, उनको आप समझने का प्रयास करें। हिंदी को अच्छे से आप कर लें, जो भी टॉपिक्स आपको बताए गए हैं। रीजनिंग का अच्छे से प्रैक्टिस करें, इंग्लिश का भी आप करें। और जो भी मैराथन हुए हैं या फिर टेस्ट हुए हैं उनका मैं अलग प्लेलिस्ट बना दे रहा हूँ। तो प्लेलिस्ट से अगर आपके पास कम समय लग रहा है या फिर आपने पहले से तैयारी नहीं करी है तो प्लेलिस्ट में आप मैराथन को आप देख सकते हैं। मैराथन जो है आप लोगों के लिए रामबाण साबित होगा साथियों, बहुत ज़्यादा हेल्प आपको मिलने वाला है उन मैराथन क्लासेस से। आचार संहिता लगने के बाद भी एग्ज़ाम हो रहे हैं, झारखंड में कई एग्ज़ाम्स हुए हैं, बिहार में भी हुए हैं। और आपका जो चुनाव आयोग है उसका भी नियम कहता है साथियों कि जो विज्ञापन पहले निकाले जा चुके हैं उनकी एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाए जा सकते हैं। यहाँ पर आचार संहिता के बाद में नए विज्ञापन नहीं निकाले जा सकते या फिर नई नियुक्तियाँ या फिर बहालियाँ भर्तियाँ नहीं की जा सकती हैं, लेकिन जो विज्ञापन पहले से जारी किए गए हैं उनका एग्ज़ाम करवाया जा सकता है। तो यहाँ पर दोनों चीज़ों के लिए आपको तैयार रहना है। अगर डेट एक्सटेंड होता है तो ये आप लोगों के लिए अच्छी बात है, आपको तैयारी का ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिलेगा। और अभी कम समय है, लिमिटेड समय है, तो अभी 21 तारीख को ही आपको मान के चलना होगा कि 21 तारीख को ही आपका डेट फिक्स है और उसी के हिसाब से आप तैयारी करेंगे। मैराथन जितने भी हुए हैं सबका मैं सेपरेट प्लेलिस्ट बना दूंगा, वहां से आप लोग मैराथन कवर ज़रूर कीजिएगा। और बाकी आप लोगों के लिए क्लासेस जो हैं, टेस्ट वगैरह कंटिन्यू आएंगे हमारे चैनल पर। जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं होता है, जब तक एडमिशन नहीं होता है, तब तक मैं आप लोगों के साथ में हूँ, तो घबराने की कोई भी बात नहीं है यहाँ पर। और एडमिट कार्ड जो है आपका 17 से 18 अप्रैल के बीच में आने की संभावना है। और अगर देने के लिए यहाँ पर हूँ तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा समय आप अपने तैयारी पे दीजिए। एग्ज़ाम 21 को होगा कि नहीं होगा, इसका जो टेंशन ले रहे हैं आप बेकार में, उसको लेना बंद कीजिए। <coughs> और जो कम समय बचा हुआ है इसका सही से उपयोग कीजिए। आप डेली चार से पाँच बार रिवीजन करिए ओवरऑल सब्जेक्ट को।
जो जो टॉपिक्स अभी मुश्किल लग रहे हैं उन पे आप काम कीजिए। रीजनिंग के जो जो टॉपिक्स से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जा रहे हैं उनको आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। हिंदी में थ्योरी सेक्शन से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनको आप अच्छे से कीजिए। इंग्लिश के भी क्लासेस ऑलरेडी पिछले साल के अपलोड हैं। टीचिंग एप्टीट्यूड का सिलेबस कंप्लीट है, अब उनके मैराथन और टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आने वाले हैं। तो सारी चीज़ें आपको प्रॉपर वे में मिलने वाली हैं। पीडीएफ नोट्स आपको हमारे Telegram ग्रुप में दे दिया जाता है, तो आप तैयारी अच्छे से करें। इक्कीस इक्कीस अप्रैल के लिए आप रेडी रहें। बाकी अगर डेट एक्सटेंड होगा कि नहीं होगा ये कह पाना मुश्किल है, भगवान भी अभी नहीं बता पाएगा कि इक्कीस अप्रैल को होगा कि नहीं होगा, तो मैं क्या बताऊं। पहले से जो मेंशन है उसी को लेकर के चलना है। और मिलते हैं शाम के क्लास में साढ़े छः बजे। तब तक के लिए धन्यवाद, जोहार, नमस्कार।